पार्ट टू, तो इस इंसुलिन रेजिस्टेंस को ख़त्म करने के लिए जो डायबिटीज़ को लेकर आता है हमारी बॉडी के अंदर, इसके लिए क्या करना चाहिए? हमारी जो बॉडी है एक तरह से पूल है ब्लड का, और इस पूल के अंदर कितना शुगर होना चाहिए? एक टीस्पून के बराबर। और अगर हमारी बॉडी के अंदर one and half teaspoon sugar होता है तो हम डायबिटीज़ हैं। और आपकी जो बॉडी है वो कम्प्लीटली रेगुलेटेड है। और जब भी हम खाना खाते हैं तो वो फूड हमारी बॉडी के अंदर ग्लूकोज को जो है बढ़ाता है। और अगर हम सीरियल लेते हैं मॉर्निंग के अंदर सुबह सुबह तो हमारा ग्लूकोज इस तरह से होगा। और वहीं पर अगर हम एक ऑमलेट या अवकादो जिसमें फ़ैट भी है, प्रोटीन भी है, तो हमारा ग्लूकोज सिर्फ इतना सा स्पाइक होगा। तो अगर आप मॉर्निंग में अवकादो या ऑमलेट लेंगे तो क्या होगा कि आपका इंसुलिन सिर्फ इतना सा स्पाइक होगा और वो बहुत जल्दी ही जो आपका इंसुलिन है नीचे भी आ जाएगा। और वहीं पे अगर आप सीरियल जैसा ब्रेकफास्ट करेंगे तो आपका शुगर है इतना यहाँ से यहाँ तक बढ़ जाएगा और एक टाइम आएगा कि आपका जो नॉर्मल शुगर है यहाँ पे रहना स्टार्ट हो जाएगा, वो आपका एक तरह से न्यू नॉर्मल हो जाएगा। और उसके बाद आपके इंसुलिन को जो है नीचे आने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब कि अब आपका न्यू नॉर्मल यहाँ पे पहुँच गया है। और अब आप बहुत जल्दी थक भी जाएंगे और आपको बहुत जल्दी भूख भी लगेगी। आज से तीन साल पहले मैं भी कुछ ऐसा दिखता था इंसुलिन रेजिस्टेंस होने के कारण, ओल्डर, बहुत ज़्यादा फैट, मुंह पर भी पेट पर भी। इसी के साथ इसी के साथ में आपको ये कुछ सिम्टम भी होते हैं, वेट गेन होता है, क्रेविंग होती है शुगर के लिए, इंटेंस हंगर लगती है, बार बार हंगर लगती है, आपको डिफ़िकल्टी होती है कंसंट्रेशन करने में। और सोल्यूशन है एडिंग मोर फाइबर्स।